नमस्कार मैं संदीब कसालकर वियोर्स को कॉंप्रेंसिव अपडेट प्रोवाइड करने के लिए क्रिप्टो टीवी हुआ है अब 3.0 TV में रिप्राइड तो क्रिप्टो करन्सी जब्लोक्चेन, मेटावर्स, नन फंजिबल टोकन्स, सिक्योरिटी और लेटेस डिजिटल सेग्मेंट से जुड़ी हर वेब 3 रिलेटेट खबरों के लिए देखते रहे 3.0 TV चैनल तो सबसे बेले क्रिप्टो वर्स से जुड़ी ने खबरों के साथ आई देखते हैं क्या कुछ हुआ क्रिप्टो की दुन्या में? सबसे बहले रूख कर दे हेडलाइन्स की ओर दिशाहिन मैक्रो एकोनॉमिक के चलते क्रिप्टो करन्सीज में दिखी अस्तीर था रेगुलेटरी जांच के बीच चाइना के टेंसेंट ने अपने प्लाटफॉर्म पर रोकी एनेफटी की सेल बिटकोईन माइनर प्राइम ब्लाग ट्रॉप्स किया लिस्टिंग प्लान मर्जर मूब को किया ख़त्म हैक के बाद अकाला स्टेबल कोईन पहुचा वन डॉलर पे के करीब कम्यूनिटी ने बर्न किये 1.2 बिलियन मिन्टेट ए युएस ट्री क्रिप्टो लेंडर हॉडल नौट ने फोस लिक्विडेशन से बशने के खादिर जुडिशियल मैनेजबेंड के लिये किया फाइल क्रिप्टो पंक और बी बीट्स होल्डर सब अपने एनेफटी को कर सकते हैं कमर्शलाइज इकोनेक्स ने वॉलेटिलिटी और लो वॉल्यूम का हवाला देते हुए क्रिप्टो एक्षेंज को किया बंद टीसीयस ने टाटा ग्रूप की कमपनियों को मेटावस सोलुशन्स डेपलॉई करने के लिए किया एंगेज अब देखते खबरे विस्तार से क्रूड ओयलू की कीमतों में ढील के बीच रिटेलर के रिजल्ट की हडबडाट से पहले क्रिप्टो करनसी में उतार चड़ाव वाले शेर्स में इन्वेस्टर्स की अंसेटेनिटी थी जो यूएस इंफलेशन को कम कर सकता है और फेडरल दिज़र्व को दरों में बड़ो तरीकी गदी को कम करने के लिए प्रेरित कर सकता है जबकि बिटकोईन में करीब 24,000 डॉलर का उतार चड़ाव देखा गया दोव जोन्स इंडेक्स ट्रेडिंग फ्लाट और S&P 500 और टेक हेवी नाजट्रेक्ट ट्रेडिंग लोग के साथ यूएस स्टॉक्स की शुरुवात मिली जूली रही यूएस वेस्ट टैक्सिस इंटर्मेडियाट क्रूड 88.62 डॉलर तक गिर गया जो इंट्राडेड ट्रेड्स के दोरान तीन फरवरी के बाद का सबसे निश्टास्तर है जबकि ब्रेंट क्रूड फ्यूचर्स और भी फिसल कर 93.98 डॉलर प्रती बैरल हो गया रेटिंग एजनसी मूडी को उमीद है कि 2024 के अंत तक ग्लोबल ओयल की कीमते लगबग 70 पर बैरल तक गिर जाएंगी जबकि बाकलेज, यूएस, वेस्ट, टेक्सिस, इंटर्मेडियाट को 2022 और अगले साल के लिए औस तन 99 डॉलर देखता है इन्वेस्टर्स इस हपते FOMC Minutes, Housing Data, Housing Start, Mortgage Applications और Building Permits के साथ साथ Retail Sales, Industrial Production, Manufacturing Production और साल दर साल Red Book Data पर नज़र रखेंगे इन सब के बीच, बिटकोईन ने हाली में पिछले 24 घंटों में 0.7% की गिरावट के साथ अराउं 23,930 डॉलर पर टेड कर रहा था जिबकि ETH को उसी समय के दोराद 0.6% की गिरावट के साथ 1,880 डॉलर के आसपास ट्रेड करते हुए देखा गया वही दूसरे सभी Major Alt Coins को Mixed Trade करते हुए देखा गया Chinese Internet Giant Tencent Holdings ने मंगलवार को कहा कि वो अब Regulators की चार्ज के पीच अपने Non-Fungible Token याने NFT प्लाटफॉर्म पर Digital Collectibles को जारी नहीं करेगी पिछले साल अगस में शुरू किये गए सबसे biggest Digital Collectible Platform में से एक हुआन है NFT प्लाटफॉर्म अब मंगलवार से NFTs नहीं बेचेगा Routers ने Tencent के एक बयान का हवाला देते हुए कहा जो WeChat messaging app का भी मालिक है हाला कि जो customers NFT की मालिक है वो अभी भी Digital Asset के लिए refund का request, display या hold करने में सक्षम होंगे Crypto Mining Company Prime Blockchain ने Special Purpose Acquisition Company 10X Capital Venture Acquisition के साथ Merger Plan को Drop करने के बाद NASDAQ Stock Exchange में अपनी Plan List समाप्त कर दी है एक regulatory filing के अनुसार दोनों companies ने mutually 1.25 billion dollars के merger deal को समाप्त करने पर सहमती व्यक्त की और इस कदम का कोई कारण नहीं बताया है SPA से बिना operations वाली एक company है जो पूरी तरह से किसी company को हासिल करने और उसे public करने के इरादे से बनाए गई है Polka.based decentralized finance याने DeFi platform दोरा weekend में exploiters दोरा mint किये गए 1.2 billion से ज्यादा AUSD token के burn के बाद अकाला की native stable coin AUSD US dollar के लिए अपने पेग को फिर से हासिल करने के करीब आ गई है जिन्होंने platform के liquidity pools में से एक में बग का फाइदा उठाया इस साल की शुरुआत में launch किया गया AUSD ने hack होने तक अमिर की डॉलर के लिए अपने soft peg को सफलता पूरवक रखा हमले के बाद AUSD की कीमत roughly 1.03 डॉलर पर token से घिर कर 0.009 डॉलर हो गई मंगलवार को token burn के बाद पेग नियरली regen हो गई थी जो 0.97 डॉलर के 24 घंडे के उचस्तर पर पहुँच गई थी ये करंट में 0.01 डॉलर के अराउंड ट्रेड कर रहा है वही Twitter account at the red Alice underscore UND underscore B.O.B. ने अनुमान लगा है कि damage 0 डॉलर से 10 डॉलर मिलियन थी जबकि recovery की संभावना अराउंड 1.6 मिलिन यूएश्डी है सिंगापू बेस क्रिप्टो लेंडिंग प्लाटफर्म हॉडल नॉट अपने चल रहे liquidity crisis को manage करने और मौझूदा bear market में assets के force liquidation से बचने के लिए judicial management की मांग कर रहा है क्रिप्टो लेंडर ने मंगलवार के announcement में अपने users को inform किया कि उन्होंने judicial management के तहद सिंगापू हाई court में application दिया है जो creditor protection का एक रूप है application पर अदालत द्वारा सुनवाई होनी बाकी है और firm ने अपने judicial management application पर आगे के update के लिए अगली तारिक 19 अगस तक दी है अगर approve होता है तो कानून hodl not को temporarily legal claims और proceedings सी भी बचाएगा जो company का माना है कि company के rehabilitate के लिए recovery plan पर हमारे efforts पर focus करने के लिए एक breathing space प्रोवाइड करेगा युगा labs ने crypto punk और me bits non fungible token और nft holders के लिए अपना intellectual property licensing agreement जारी किया है agreement एक holder के nft के holder पर create projects और products को बनाने के लिए full commercialization rights प्रोवाइड करता है उन्हें board yet yacht club के holders दवरा प्राब IP rights के बराबर रखता है युगा labs ने पहली बार मार्च में लार्वा लैब्स से collections खरिदा था और crypto punk और me bits holders अपनी holding पर clarity की प्रतिक्षा कर रहे थे जबकि युगा lads IP का मालिक है जो इसे nft holders को license देता है Nasdaq listed financial services firm, Econex Limited ने 15 अगस को announcement की है कि वो गिरती trading volume, intense market competition और कम margin के कारण अपने crypto currency exchange operations को बन कर देगी एक्षेंच जो 2020 में शुरू हाता जो 22 अगस को सुबह 8 बजे UTC पर trading बन कर देगा और customers के पास अपना fund निकालने के लिए 14 सितंबर तक का समय होगा इस दवरान company के मुताबिक सभी withdrawal fees माफ कर दिये जाएंगे इस बीच एक्षेंच का native EQO token जिसे वापस नहीं लिया जा सकता है उसने तुरंद trading बन कर दी है होल्डर से उनके EQO balance के डीटेल के साथ सीधे संपर किया जाएगा Econnex को उमीद है कि अपने crypto exchange को बन करके ये अपने business के दूसरे areas में ज्यादा competitive होगा Tata Consultancy Services, revenue के हिसाब से भारत की largest software service firm Tata Group की companies जैसे तनिश, Tata Motors और क्रोमा के साथ Metaverse Solutions को deploy करने के लिए काम कर रही है Tata Group की jewelry arm Tanish ने हाली में Metaverse में एक नया collection launch किया है जहां guest तयार कियेगे PCS को virtually try कर सकते है TCS XR Lab के head अशोक महराज के अनुसार company तमिलनाडू सरकार के लिए एक museum Metaverse launch करने के लिए एक solution पर भी काम कर रही है इसके Metaverse proof of concept के हिसे के रूप में TCS सयुकतराज में एक major media company के लिए एक non-fungible token यान NFT marketplace को build कर रहा है इसमें एक fashion retail के लिए Metaverse में retail mall, CPG vertical के लिए एक candy Metaverse और UK में एक leading bank के लिए virtual branch भी शामिल है तो आज के लिए बस इतना ही crypto world से जुड़ी नई खबरों के साथ बने रहे है 3.0 TV के साथ तब तकि लए मैं संदीब कसाल कर आप से विद्या लेता हूँ, नमस्कार तो आप से लिए तो आप उताँ आपसाम जाप तो आप साथ